गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक और नया दिन एंड एक और Live Market एजुकेशन में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। डेट है आज का सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर, आज मंडे है एंड टाइम हो रहा है 8:54 ए एम। सो किस तरीके से आज हम लोगों को प्लानिंग करनी है, पहले देखना पड़ेगा कि प्री मार्केट कहाँ पे मार्केट ओपनिंग हो रहा है, ठीक है। And as per our data, data के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो देखिए हम लोग इस दिन ट्रेड करने वाले हैं, मतलब आज हम लोग यहाँ पे ट्रेड करने वाले हैं। तो ट्रेड जो हम लोग करेंगे तो किस बेसिस पे करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे, प्रॉपर हम लोग प्राइसेस को समझ के ट्रेड करेंगे ना। तो इसीलिए प्रीवियस डेटा को देखना जरूरी है। प्रीवियस डेटा क्या कह रहा है, प्रीवियस डेटा में अगर प्राइस ड्रॉप होता हुआ दिखाई दे रहा है तो फिर कैसे प्लान करना है, प्राइस अगर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है तो कैसे प्लान करना है, फिर प्राइस अगर ना ही ऊपर जा रहा है या फिर ना ही नीचे आ पा रहा है तो फिर क्या प्लान करना है। इसलिए डेटा को थोड़ा बहुत देख लेना जरूरी हो जाता है हम लोगों के लिए। एंड यहाँ पे अगर आप डेटा को देखने का ट्राई करेंगे तो पहले तो मार्केट यहाँ पे एक रेंज में था, ठीक है। रेंज से होते हुए प्राइस यहाँ पे ड्रॉप होना स्टार्ट हुआ, लेकिन वो जो ड्रॉप हुआ ना प्राइस बड़ा गैप डाउन के साथ में, आपको पता है कि बायर्स थे आवरली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली। फिर मैंने अपने ट्रेड को यहाँ पे गैप एरिया देखे स्क्वायर ऑफ किया आवरली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली, फिर मार्केट नीचे आ गया, लेकिन दोबारा से मार्केट ने प्रॉपर एक प्राइस बिहेवियर क्रिएट किया। वैसे मैं आफ्टरनून पे ट्रेड वगैरह तो करता नहीं हूँ, आफ्टरनून पे बहुत हेवी हेवी मूव मिल जाता है, लेकिन मैं लेता नहीं हूँ उतना मूव। अब बाकी लोग लेते होंगे वो उनका मैटर है, लॉसेस भी कर लेते होंगे, सिर्फ प्रॉफिट देखने से नहीं होता है। सो अभी जिस हिसाब से मार्केट ड्राइव कर रहा है ना, ना तो मार्केट का प्राइस यहाँ पे ड्रॉप होता हुआ दिखाई दे रहा है एंड ना ही एक सिक्वेंस में प्राइस यहाँ पे इस तरीके से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एक ऐसे जोन के आसपास में आ गया है ना मार्केट, ना ही प्रीवियस हाई को मार्केट ने ब्रेक किया हुआ है एंड ना ही लो को मार्केट यहाँ पे टच किया हुआ है या फिर ब्रेक डाउन दिया हुआ है, ऐसा कुछ भी फॉर्मेशन नहीं है। तो इसीलिए जो भी प्लानिंग होगा काफी सोच समझ के प्लानिंग करना है। लेकिन हाँ, मार्केट ने स्ट्रांगनेस शो किया है, इस स्ट्रांगनेस को भूलना नहीं है। अगर आप सेलिंग के लिए जाते हैं छोटा सा टारगेट ले सकते हैं, लेकिन बड़े टारगेट के लिए फिर आपको बाइंग के तरफ में ही अपने ट्रेड को डालना पड़ेगा। तो बाइंग के लिए कैसे डालेंगे हम लोग जब तक कोई वैलिड प्रॉपर कंफर्मेशन ना मिले। एंड अभी थोड़ा सा ना फेस्टिवल का टाइम है, आप लोगों को पता है, सो आप लोग फुल एंजॉय कीजिए। एक दो महीने अभी पूरा फेस्टिवल चलेगा, Deepawali, Durga Puja. So wish you happy Durga Puja, Navratri, Deepawali. सभी लोग पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में काम कीजिए। थोड़ा बहुत बाहर में घूमना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना घर में बैठे बैठे ना आपकी मेंटालिटी यहाँ पे डाउन हो जाएगी। एंड किसी भी चीज के लिए टेंशन मत लीजिए, सारा टेंशन मेरा है कि मुझे कैसे आपको सिखाना है। बाकी यूट्यूब में देखिए जो भी वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाता हूँ वो फुल क्वालिटी कंटेंट रहता है। जो भी एनालिसिस मैं करता हूँ उसको सीखिए, Live Market में प्रैक्टिस कीजिए उस चीज को। जितना हो सके मैं आपको सही डायरेक्शन में ही इंडिकेट करने का ट्राई करूंगा। कभी भी कोई स्कैम या फिर गलत डायरेक्शन में मैं आपको फेंकने नहीं वाला हूँ। जो भी चीज दूंगा वैल्यू कंटेंट दूंगा, चाहे वो पैसे लेके हो या फिर फ्री में हो, जो कुछ भी मैं दूंगा आपको वो सही चीज दूंगा एंड उसको सही प्रूफ मार्केट करेगा।
जब आप उस एनालिसिस को देखेंगे एंड उसको Live Market में प्रैक्टिस करेंगे। सो इसीलिए Stock Market से रिलेटेड टेंशन मत लीजिए, नहीं हो पा रहा है, ये दिक्कतें आ रही हैं, डीमोटिवेट मत होइए। अगर आप कभी डीमोटिवेट हो रहे हैं तो मेरे बारे में आप एक बार सोचिएगा कि सर हैं हम लोगों के लिए, सर यूट्यूब पर वीडियो डालेंगे एंड उससे हम लोग लर्न करेंगे। अच्छी चीज़ आने में टाइम लगता है, मेरे साथ बने रहिएगा, चीज़ों को लॉजिकली सीखिएगा, ठीक है। सो टाइम हो रहा है नौ बज के ग्यारह मिनट, प्री मार्केट आ रहा है उन्नीस सात सौ छियालीस के आसपास, मतलब मार्केट ये लेवल के आसपास में ओपनिंग दे रहा है, ठीक है ना। ध्यान रखना है आवरली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली अगर आप देखेंगे तो फिलहाल एक ट्रेंड में मार्केट चलना स्टार्ट कर रहा है। सो इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि मार्केट यहाँ पे ट्रेंड में अपने आप को संभालने का ट्राई कर रहा है। अगर कुछ बाइंग का प्रॉपर सेटअप मिला ना तो थोड़ा बहुत ज़्यादा टारगेट के लिए हम लोग जा सकते हैं, क्योंकि अगर मार्केट को सेलिंग में जाना था ना तो ये मूवमेंट नहीं देता मार्केट। अगर उसको सेलिंग में जाना था तो मार्केट ने अपने ट्रेंड को थोड़ा बहुत जो है ना स्टैब्लिश करने का थोड़ा बहुत ट्राई कर रहे हैं। ओके, बस यही चीज़ है। अभी वेट करेंगे, अगर नीचे के लेवल पर प्राइस मिल गया ना तो ड्राइव कर सकते हैं छोटा सा स्टॉप लॉस में। ये सब प्राइस अगर मिल गया ना तो लेके थोड़ा बहुत ड्राइव कर सकते हैं हम लोग स्टॉप लॉस नीचे के लेवल पे लगा के। वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को। टाइम हो रहा है नौ बज के बारह मिनट, ओपन होने दीजिए मार्केट को। स्ट्राइक प्राइस हम लोग पहले ही ऐड कर लेंगे उन्नीस सात सौ का, ठीक है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मार्केट ओपन होते ही नेगेटिविटी शो कर रहा है, ठीक है, नेगेटिविटी शो करने देंगे, कोई इशू नहीं है। अगर हम लोग रिसेंट जो बॉडीली लेवल पे लो टू हाई को मार्कआउट करेंगे ना तो पॉइंट फाइव से भी नीचे ट्रेड कर रहा है, थोड़ा सा ना सस्टेन होने दीजिए मार्केट को, प्रूफ होने दीजिए। हम्म, ठीक ठाक तो लग रहा है प्राइस, चलिए ठीक है प्राइस उन्नीस सात सौ का पाँच सौ में एकदम से क्विकली ऐड करेंगे। डोंट वरी, ये नेगेटिव कैंडल नहीं है, बहुत क्विकली हम लोगों को टारगेट मिल सकता है। कुछ और भी लेंगे क्वांटिटी, ज़्यादा नहीं लेंगे, तीन सौ। ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है, इसको ब्रेकडाउन मत समझिए, थोड़ा सा रुकिएगा वन सा मिनट। एक ऐसे लेवल पे मार्केट है ना, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ऐसे लेवल पे मार्केट है, बॉडीली लेवल पे अगर आप लेंगे ना तो आपको ये चीज़ समझ में आएगा। अब ये चीज़ सही हुआ ट्रेंड लाइन, ठीक है, इससे पहले गलत था वो। तीन सौ और भी एड ऑन करेंगे। चलिए कॉल ऑप्शन में उन्नीस सात सौ का हम लोगों ने एड ऑन किया है। प्रॉपर यहाँ पे मार्केट ने मोशन क्रिएट किया हुआ है एंड स्ट्रांगनेस शो किया है प्रीवियस में। प्रीवियस में स्ट्रांगनेस मार्केट ने शो किया हुआ है एंड एक प्रॉपर ट्रेंड में मार्केट चलना चाह रहा है, तो इसीलिए नीचे के लेवल पे बाइंग किया हम लोगों ने। अगर ऊपर नहीं जा पाया, अगर नीचे प्राइस ड्रॉप होना स्टार्ट हुआ तो हम लोग स्क्वायर ऑफ कर देंगे अपने ट्रेड को, ठीक है। So risk to reward proper maintain होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Risk to reward proper maintain नहीं होगा तो आप ट्रेड में प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। ये देखिए प्रीवियस में एक ऐसा लेवल है ना यहाँ पे, जहाँ पे इस वक्त अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है। ये देखिए फाइव मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली एक प्रीवियस में गैप वाला एरिया उसी पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। मार्केट ने प्रॉपर एक मोशन भी दिया हुआ है, ठीक है। इजीली एक मूव यहाँ तक तो मूव आ जाना चाहिए। एंड पैरेलल चैनल से अगर आप देखेंगे तो ट्रेंड लाइन आपको कुछ इस तरीके से प्लॉट करना चाहिए, ठीक है।
एक जोन बना लीजिएगा। देखिए क्या होता है ना, एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन पे आप फॉल्स ब्रेकडाउन मान सकते हैं उसको, तो ऐसा गलती नहीं करना है। चलिए कुछ लॉसेस अभी चल रहे हैं, कोई इशू नहीं है, वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को। दोस्तों मार्केट डे बाय डे अपने आप को बहुत ज़्यादा स्मार्ट बना रहा है। अगर अभी आप लोग सही चीज़ों को फॉलो करके राइट डायरेक्शन में नहीं आगे बढ़ेंगे ना, तो आप बहुत पीछे हो जाएंगे। एंड 2024 में ना आप देखिएगा मार्केट के हर एक चार्ट बिल्कुल ही अलग परफॉर्म करेगा। इसलिए प्लीज़ आप मेरी हर एक वीडियोस को काफ़ी ध्यान से देखिए। मैं जो वीडियोस आपके लिए बना रहा हूँ ना यूट्यूब पे, ये बहुत ज़्यादा वैल्यूबल है। मेरी एनालिसिस को फॉलो कीजिए एंड उसको Live Market में इंप्लीमेंट कीजिए, क्योंकि ये सब चीज़ ना आगे जाके बहुत ज़्यादा आपका काम आने वाला है। एंड अच्छी चीज़ को सीखने में ना थोड़ा सा आपका टाइम लग सकता है, इसलिए हड़बड़ाइएगा मत। तुरंत आप हर एक चीज को नहीं सीख जाएंगे, थोड़ा सा आपका टाइम लगने वाला है इस चीज में। एंड हर एक चीजों को ना लाइव में प्रैक्टिस कीजिएगा, इससे आपकी साइकोलॉजी बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाएगी। क्योंकि जब आप हर एक चीजों को लाइव में प्रैक्टिस करेंगे ना, तो मार्केट आपको बहुत सारा ऐसा नॉलेज देगा कि लॉजिकली मार्केट में कितना पैसा बन सकता है एंड आपको अपने टारगेट एंड एसएल कहाँ पे किस जगह पे लगाना होता है। एंड अगर आप दो चार महीने से मेरे वीडियोस को देख रहे हैं ना एंड फिर भी आप Live Market में कुछ ना कुछ गलतियां कर दे रहे हैं, सो आप लोग कुछ दिन वेट कीजिए। मेरा एक साइकोलॉजी ऑफ प्राइसेस का एक बैच आने वाला है, जिसमें कि आपको pre recorded advance lessons plus live market पे लाइव क्लास, कहाँ पे बायर्स एंड सेलर्स एक्टिवेट हो रहे हैं मार्केट में, Live Market में आपको सीखने को मिलेगा। प्लस आपको Live Market में एक चैट ग्रुप भी दिया जाएगा, जिससे कि प्राइसेस किस तरीके से मूवमेंट कर रहे हैं, बायर्स एंड सेलर्स किस तरीके से ऑर्डर पंच कर रहे हैं, हर एक चीज आप सीख सकते हैं। ऑब्वियसली इसमें कुछ आपका चार्जेस लगेगा, लेकिन बहुत वैल्यूएबल कंटेंट है। मे बी एक या दो दिन में प्राइसेस ऑफ साइकोलॉजी का ये लेसन आ जाएगा। सो चैनल के साथ में बने रहिएगा एंड मेरे फ्री यूट्यूब वीडियो से आप जो कुछ भी सीख रहे हैं ना, उसको Live Market में इंप्लीमेंट कीजिएगा। सो टाइम हो रहा है 9:22। चलिए अब मार्केट थोड़ा बहुत अपने आप को स्टेबल फील कर रहा है। डोंट वरी, कुछ लॉसेस चल रहा है, घबराइए मत, घबरा जाएंगे तो प्रॉफिट लेके नहीं जा सकते हैं। थोड़ा सा क्वांटिटी 800 है ना, इसीलिए फ्लक्चुएशंस आपको दिख रहा है। यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड की बात करें तो एटलीस्ट इतना लेंगे हम लोग, लेकिन हम लोगों ने तो ऊपर में लिया है ना, हाँ ऊपर में लिया हम लोगों ने। मे बी इतना आज थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है क्योंकि मार्केट वोलेटिलिटी क्रिएट कर रहा है ना। चलिए हम लोगों ने जो भी यहाँ पे एनालिसिस किया वो मार्केट के प्रॉपर फॉर्मेशंस, मार्केट के डेटा को देखते हुए ही किया है, कुछ भी अपने मन से हम लोगों ने नहीं किया। मार्केट ने स्ट्रांगनेस शो किया है। प्रीवियस अगर आप डेटा को देखेंगे तो बहुत कम ही ऐसे लोग होंगे जो ये सब डेटा को देख के मार्केट में डिसीजन ले पाएंगे। एक्चुअली देखिए क्या होता है ना, लोगों के पास में सही नॉलेज नहीं होने के कारण वो गलत ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देते हैं, सोचते हैं कि हाँ हाँ अब ये ब्रेकडाउन हो गया है, अब मारो शॉर्ट। लेकिन वो जैसे ही शॉर्ट मारते हैं वैसे मार्केट इमीडिएटली ऊपर जाता है। ऊपर क्यों जाता है मार्केट? क्योंकि मार्केट को पता है कि मैं कभी भी एक लाइन से प्रिडिक्ट नहीं होता हूँ। लोग मुझे एक लाइन से प्रिडिक्ट कर लेते हैं, सोचते हैं कि अब ये ब्रेकडाउन हो गया। नहीं सर, वो एक जोन में होता है। अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, ये पैरेलल चैनल से जो हम लोगों ने एक जोन बनाया ना, इससे एनालिसिस और ज़्यादा हम लोगों की कॉन्फिडेंस आएगा ना इस चीज़ में हम लोगों का कि हाँ मार्केट एक जोन के आसपास में है तो घबराना नहीं है। हो सकता है वर्ल्ड के कारण थोड़ा बहुत लॉस दिख सकता है, लॉस एंड प्रॉफिट होता रहता है मार्केट में, लेकिन फिर भी अगर हम लोग गलत हो गए तो ठीक है। अगर प्राइस ड्रॉप हुआ तो मे बी इस ट्रेड में मुझे थोड़ा लॉस देना पड़ सकता है। देखते हैं अभी कितना लॉस होता है नहीं होता है, वेट करेंगे हम लोगों के। सो, टाइम हो रहा है 9:28। देखिए अभी एक ऐसे जगह में है ना जो क्वांटिटी ऐड करने के लिए बहुत अच्छा जगह है, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोगों ने पहले क्वांटिटी ऐड ऑन कर लिया है। देखिए बहुत लोग क्या होते हैं ना, ट्रेंड लाइन के फॉल्स ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर लेते हैं, सोचते हैं कि ब्रेकडाउन हुआ रिटेस्ट अब नीचे आएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं जनरली। सही प्रोसेस को इसीलिए तो फॉलो करना ज़रूरी हो जाता है। कोई भी लाइन के ब्रेकडाउन पे आप नहीं ले सकते हैं, उसका एक प्रॉपर जोन बनाइए। जोन कैसे बनाया मैंने? मैंने विक्स को लेके बनाया, विक्स के एक एवरेज कैलकुलेशन से जोन बनाया है ना, क्योंकि विक्स भी तो है ना, मार्केट को ये चीज याद है कि यहाँ पे विक्स है मार्केट का, तो इसीलिए जो जोन है ना, अगर आप विक्स से टच कराएंगे ना तो ये देखिए एक्यूरेट वैल्यू आपका आ गया। ये देखिए एकदम एक्यूरेट। आप चाहे तो यहाँ पे भी ट्रेड कर लीजिए, मैंने थोड़ा ऊपर में ट्रेड कर लिया है। तो एक्यूरेट वैल्यू जब तक आप यहाँ पे प्लॉट करना नहीं जानेंगे ना, पॉसिबल ही नहीं है कि मार्केट आपको पैसा दे दे। इसीलिए सही चीज को हमेशा सीखने का प्रयास कीजिएगा। ओके, स्टिल अभी हम लोग वेट करेंगे, कॉस्ट टू कॉस्ट पे आ चुका है, ठीक है। थोड़ा एंट्री मैंने जल्दी ले लिया था, कोई दिक्कत नहीं है। कभी कभी क्या होता है ना, मार्केट इमीडिएटली ऊपर चला जाता है, इतना नीचे नहीं आता है। लेकिन लोगों को ऑप्शन बाइंग करवाया गया पुट ऑप्शन में, ध्यान रखिएगा, मतलब सेलिंग कह सकते हैं इसे आप, मतलब सभी लोगों को सेल करने दिया गया एंड सभी क्वांटिटी को बाय कर लिया गया है ना। उनके सेल को हंट करके अब अगर मार्केट चाहे तो कंपेटेबली ऊपर जा सकते हैं। अब वो सब लोग बाहर हो जाएंगे जो लोग भी पैनिकनेस या फिर एक्सपेक्टेशन या फिर लालच में मार्केट में आते हैं कि कुछ पैसा बन जाए, कुछ पैसा बन जाए, आधा अधूरा नॉलेज के साथ में आते हैं वो लोग। वेट करेंगे हम लोग। ओके, एक बार ऑप्शन के चार्ट को भी देख लेंगे ना तो शायद थोड़ा सा ज़्यादा सही रहेगा हम लोगों के लिए। रुकिए, ऑप्शन के चार्ट को एक बार बस देख लेते हैं। ओके, ऑप्शन का चार्ट जो है ऊपर नहीं जाना चाह रहा, चलिए ठीक है, पाँच मिनट का है ना ये चार्ट। एक मिनट के अकॉर्डिंगली, हम्म, एक मिनट के अकॉर्डिंगली मोशन तो नहीं दे रहे, इसको मोशन नहीं कह सकते हम लोग। अगर पता ये जो लो लगा है ना मार्केट ने, ध्यान से इस चीज़ को समझिएगा, ये लो यहाँ तक नहीं आकर अगर यहाँ तक आता ना तो ज़्यादा सही रहता, फिर एक मार्केट प्रॉपर एक मोशन क्रिएट कर देता। अभी ये मोशन नहीं क्रिएट हुआ है, थोड़ा बहुत चांसेस कम है कि ये जो है ना, ये देखिए साइड वे में मूव कर रहा है। ओके, तो कहीं ना कहीं रेंज में फंस जाएगा तो ऐसे करके ऊपर जाएगा तो उतना बेनिफिट नहीं होगा जितना हम लोग सोच रहे हैं, जितना हम लोग प्लान कर रहे हैं। ठीक है, 96 पे लिए हैं, 97 पे लिए हैं एंड 95.45 पे लिए हैं 100 क्वांटिटी। ठीक है, सो टाइम हो रहा है दस बज के ग्यारह मिनट, मार्केट ने मूवमेंट देना स्टार्ट कर दिया है थोड़ा। ध्यान रखना होगा किन किन लेवल्स के आसपास में रिजेक्शन लेवल्स हो सकता है, तो इसीलिए फिबोनाची का रिसेंट हाई टू लो को अगर आप मार्कआउट करेंगे ना, तो अभी जिस लेवल के आसपास में ट्रेड कर रहा है ना, ये एक रिजेक्शन एरिया है, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप चाहे तो अपने पार्शियल प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं, ये एक सही चीज़ है, इससे आपका जो रिस्क है ना वो कम हो जाएगा। तो 400 यहाँ पे हम लोग स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं। चलिए बाकी का 500 है अपने पास में, अब इसको हम लोग थोड़ा बहुत ड्राइव कर सकते हैं। देखिए ट्रेडिंग में हर एक चीज सिस्टमेटिक तरीके से करना जरूरी है। अपने कैपिटल को हमेशा सेफ के तरफ में ही लेके जाना सीखिएगा, वरना ऐसे ऐसे लेवल से जब मार्केट नीचे आ जाएगा ना एंड जब आपको लॉस बुक करना पड़ेगा तो बाद में आपको पता चलेगा कि यहाँ पे हाई टू लो के अकॉर्डिंगली पॉइंट फाइव का रिजेक्शन एरिया था। तो अगर मार्केट में न्यू सेलर्स ऐड होना चाहते हैं ना, तो अगर मार्केट हिंट्स देता है तो और भी मार्केट में भी फॉल कर सकता है, ठीक है। एंड ये एक लोअर हाई का भी पॉइंट बनेगा मार्केट का, सो ध्यान रखना है। वेट करेंगे हम लोग, अगर रिजेक्शन लिया मार्केट ने तो फिर बाकी का क्वांटिटी को हम लोग स्क्वायर ऑफ कर देंगे, ठीक है। सो ध्यान दीजिएगा, अगेन मार्केट चलना स्टार्ट कर रहा है। कुछ और भी हम लोग यहाँ पे पार्शियल प्रॉफिट को बुक करने वाले हैं। ढाई सौ क्वान्टिटी स्क्वायर ऑफ करेंगे। चलिए हर एक पॉइंट पे हम लोग प्रॉफिट बुक करते जा रहे हैं, ठीक है। हम लोगों ने प्रॉफिट बुक किया यहाँ पे रिस्क को कम करने के लिए, फिर प्रॉफिट बुक किया यहाँ पे हम लोगों ने, ठीक है। इस स्ट्रैटेजी को समझिएगा, नहीं तो क्या होगा ना, अगर हम लोग पूरा 900 क्वांटिटी लेकर अगर बैठे रहेंगे ना एंड अगर मार्केट यहाँ से एकदम फिर नीचे आ जाए ना, तो फिर आपका यहाँ पे ह्यूज लॉस दिखा देगा। तो इसीलिए एज अ सेफ के लिए हम लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया है अपना। अभी यहाँ पे ढाई सौ क्वालिटी है, देखते किस तरीके से मार्केट ड्राइव कर रहा है, उसके बाद ही हम लोग कुछ प्लान आउट करेंगे, ठीक है। कैसा लगा आप लोगों को आज का ये एडवांस टाइप का एक ट्रेड? देखा आप लोगों ने, सब लोगों ने सेलिंग का प्लान किया एंड किस तरीके से मार्केट ने मोमेंटम किया। मार्केट ने शो करने का ट्राई किया कि हाँ अब मैं नीचे जाने वाला हूँ। मार्केट ने डिसीजन लिया कि भाई अब क्या होने वाला है बताइए, सब लोग तो सेलिंग में जा रहे होंगे ना, तो आपका क्या प्लान है यहाँ पे। लेकिन वही है, एनालिसिस वही यहाँ पे अप्रूव होगा जो एक वैलिड एनालिसिस है। वेट करेंगे हम लोग, ठीक है, देखते किस तरीके से मार्केट रिएक्ट कर रहा है। नीचे आ जाएगा तो बहुत ज्यादा हम लोगों का फिर यहाँ पे लॉसेस अब नहीं होने वाले हैं, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट्स को कुछ कुछ क्वान्टिटी में बुक कर लिया। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंडल्स के इस इमोशन को किस तरीके से सेलर्स हावी हो रहे हैं मार्केट में, एंड यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ गया, देख पा रहे होंगे। अब ये कैंडल देख के मार्केट में रहना मतलब बहुत गलत है, एकदम से मुझे स्क्वायर ऑफ करना है, ठीक है, इशू नहीं है, मार्केट ऊपर चले जाए। सीरियसली बच गए हम लोग, ठीक है। बहुत अच्छा काम किया हम लोगों ने कि पहले बुक किया, ऊपर ही बुक कर लिया हम लोगों ने, नहीं तो अभी फंस जाते। देखिए इमीडिएटली बीस हज़ार से प्रॉफिट सोलह हज़ार में आ गया, सत्रह हज़ार तक के आसपास का ही प्रॉफिट हो पाया। बहुत एग्रेसिवली एंड बहुत एडवांस तरीके से इस ट्रेड को हम लोगों ने प्लान आउट किया रस। एंड जो डिसीजन मैंने लिया ना ऊपर के लेवल पे स्क्वायर ऑफ करने, कैसा लगा आप लोगों को? वैसे टारगेट तक तो मार्केट जा नहीं पाया, लेकिन जो कुछ भी हम लोगों ने किया ना बहुत सही किया। अब ऐसे सेलिंग सेलर्स कैंडल को देखते हुए ऑपरेटर्स जो कैंडल प्ले आउट कर रहा है उसको देखते हुए हम लोग यहाँ पे ट्रेड में नहीं रह पाएंगे। ओके, इसलिए हमेशा देखिए प्राइसेस को समझने का ट्राई कीजिएगा कि प्राइस किस तरीके से मूवमेंट हो रहा है। एंड कुछ दिन आप लोग रुकिए, आप लोगों के लिए प्राइस का मैं लेसन ला रहा हूँ। जल्द ही एक लाइव बैच का मोबाइल एप्लीकेशन आ रहा है, सो उसमें आप हर एक चीज़ों को सीख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, have a safe trading.